नारा है और मैं भी अपने तरब से यह बोलूँगी कि योन हिंजा के खिलाव आवाज उठाने चाहिए हर लड़की को और हर लड़की को अपने लिए सपना देखना चाहिए नवस्ते मेरा नाम उशा विश्व कर्मा है और हमारी संस्था का नाम रेड़ ब्रीड लखनो असा कोई प्लान नहीं था कभी कि कोई रेड़ ब्रीड बनेगा और उशा निकल के आएगी बाहर और कोसर डोफेंस इखाए गार आसा कुछ कभी प्लान नहीं था और कभी कोई मेरे साथ घटना हुई मेरे साथ बलतकार की कोशिश हुई और जिसमें मैं एक साल के लिए ट्रामा में चली गई जब मैं ठीक हुई तो मुझे लगा कि अगर हम सुरक्षी थी नहीं है तो हमारे पढ़ने से क्या फाइदा कि जिस एरिया में हम रहते हैं वहां पे इस तरह क घटना नॉर्मल बात है लेकिन उस पर एक हम लोग कोशिश थी कि उसको कैसे उससे कैसे हम लोग बाहर निकल सकते हैं अपने आपको कैसे बचा सकते हैं और तीसरी चीज़ यह है कि अगर वो एजुकेशन में रूची लेती है क्योंकि जब किसी लड़की के साथ इस तरह की घटना होती है तो समाज ही उसको अलग कर देता है उसको लगता है कि सारी गलती उस लड़की की है लेकिन हम लोग उसको बताते हैं उसको कोई गलती नहीं सिर्फ एक आक्सिडेंट तो हमें लगता है कि जो एक प्रोजेक्ट है हम लोग जो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं अगर हम वीक हैं, तो हमारे अंदर ही ताकत है। उन आउरतों की ताकत कैसे बाहर निकले। वो जो ताकत उन्होंने छुपा के रखी हैं, वो कैसे नजर आए। उस पे काम करना हम लोग पसंदा है। अगर वोग भूशा जी, I'm really very inspired by her, and she has motivated ourselves, all the girls of our school, and she has told how to save ourselves and how to make our image and don't fear from anyone. और एक जरूरी है बोलना कि, जो मैं यह ट्रेनिंग करती हूँ, वो बहुत जरूरी है, क्यूंकि अगर हम बात करें, हम सिर्फ लड़की को empower कर रहे हैं, तो उसमें जो बहुत बड़ा रोल है, हमारे साथ जो कुछ लड़के जुड़े हुए हैं, जो उन लड़कियों को ताकत लाने के लिए वो बराबर मार खा रहे हैं ऐसे लड़कों को समाज में आने की जरूरत है कि उनसे कम से कम पता चले कि वो समाज में एक बहतर उधारन है और हर पुरुष को इस तरह की भूनका में आना चाहिए तभी हम एक अच्छे समाज की सोच रख सकते हैं और मुझे बहुत अच्छा ये लगता है जब मैं किसी लड़की के चहरे पर मुस्कान लाती हूँ जब उसके साथ मैं ट्रेनिंग करती हूँ और जो उसका दर्ध है बहुत सारी चिज़े उसने छेली होती है जब बोलती है, जो उसका डर है जब मैं बाहर निकालती हूँ, एक टाकतवर लड़की के रूप में नजर आती है और उसका दो चार दिन बाद फोन आता है, तो एक वो खुशी मिलती है और एक वो संतुस्टी मिलती है, और हमारी पूरी टीम यही चाहती है कि हर लड़की के जब मुस्काने ताफ।